हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ रोटी से कुछ इंटरेस्टिंग सी रेसिपी, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं और आप इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और घर पर मिलने वाले सामान से इसे आप आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक Share and कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले हमें रोटी बनाने के लिए यहाँ पर गेहूं का आटा चाहिए। ये मैंने ढाई कटोरी भर करके गेहूं का आटा लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी, एक चौथाई चम्मच के करीब, ये जिससे कि इसमें टेस्ट अच्छा आएगा। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। ये रोटी कई तरह हमें डो लगाना, जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह से लगाना है। बस इसको मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ, तो आप जैसे भी लगाते हैं उसी हिसाब से लगा लीजिएगा। यहाँ पर देखिए जो आटा है हमारा लग चुका है। इसको अच्छे से मसल करके इसको हम ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे, हमारा जो आटा है अच्छे से सेट हो गया। देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा घी लगा लूँगी हाथों पर, या फिर आप आटे पर लगा लीजिएगा। और इसको हम एक मिनट के लिए दोबारा से इसको मसल लेंगे, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ पर हमें रोटियाँ बनानी है। रोटी ये हम नॉर्मल लोई लेते हैं, उससे थोड़ी बड़ी ही लीजिएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर मोटी रोटी चाहिए जिस चीज़ के लिए हम बना रहे हैं। इसको हम अच्छे से बेल लेंगे। देखिए यहाँ पर मेरी जो रोटी है अच्छे से बन चुकी है। अब इसको हम सेकने के लिए चलते हैं तवे पर। हम जिस तरह नॉर्मल रोटी सेकते हैं हमें वही करना है इसका सिर्फ। देखिए दोनों साइड से हमारी जो रोटी है सिक चुकी है। इसको हम अच्छे से, कच्चा नहीं रहना चाहिए, अलट पलट के पका लेंगे। हमें यहाँ पर सारी रोटियाँ इसी तरह से सेक लेनी है। रोटियों को हमें गर्मा गर्म ही लेकर, ये आप किसी की हेल्प ले लीजिएगा या आप अकेले कर रहे हैं, फटाफट काम करना हमें यहाँ पर। बिल्कुल गर्मा गर्म रोटी को आप इस तरह से फोल्ड कर लीजिए और बेलन की सहायता से इसको ज़ोर लगा के मसल लीजिए, क्योंकि आप हाथों से इसको नहीं कर पाओगे, ये बहुत ज़्यादा गर्म है। गर्म गर्म रोटी को ही आपको इस तरह से मसलना। देखिए यहाँ पर रोटी में से भाप निकल रहे हैं, पता चल रहा है ना कि कितनी गर्म है ये रोटी। और ये मैंने घी लिया, आधा कटोरी के करीब ये घी है, इसको मैंने गर्म कर लिया और गर्मा गर्म रोटी पे है आप इसको डाल दीजिए। ये आधा कटोरी मैंने बूरा लिया है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास बूरा नहीं है तो आप चीनी ले लीजिए और उसको मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। और ये देखिए इसको अच्छे से मसलना, घी और बूरा डालने के बाद तुरंत इसको गरम गरम ही रोटी को हमें हाथों से मसल लेना है। आधे से ज़्यादा काम हमारा बेलन से हो गया था, ये बहुत ही कम समय लगेगा। अब इसमें ये दो चम्मच के करीब मैंने काजू और बादाम को अच्छे से पीस लिया था, इसको अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए इसमें और भी अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। देखिए जो रोटी है हमारी अच्छे से मसल चुकी है। ये चार रोटी बनी थी, मैंने चारों की चारों रोटी है अच्छे से मसल दी है। इसे हमें कोई भी रोटी का टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, अच्छे से मसल लेना। इसके बाद देखिए ये हम इसके लड्डू बना लेते हैं। इसमें मेरा आधा कटोरी के करीब घी लगा और आधा कटोरी इसमें जो बूरा था हमारा वो लगा है। आप अपने देखिए मीठा जो आपका काम ज़्यादा करना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग कर लीजिए। इस तरह से लंबे हम पिन्नियाँ भी बना सकते हैं। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स या सफ़र में भी आसानी से ले जा सकते हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे बनाइए, इसे आप इंस्टेंट मिठाई भी कह सकते हैं। झटपट आपका जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो इसे बनाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आपको अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, Share and कमेंट कर दीजिए। Thank you, bye.